नोटिफिकेशन के आने के बाद तैयारी करेंगे। इस एक अप्रोच ने जितनी ज़िंदगियों को कुछ नहीं करने के लिए बांध कर रखा है, उतना किसी भी थॉट ने नहीं रखा। एक तो आपका मोबाइल, आपकी ज़िंदगी के एक्स वाई जेड काम, इतने ज़्यादा चीज़ें हैं आपको डिस्ट्रैक्ट करने के लिए। ये कुछ जो टाइम आपको अपनी लाइफ बनाने के लिए मिला है उससे आपका रास्ता भटकाने के लिए, और ख़ुद आपका दिमाग जो ये कहता है कि अभी हमारे पास बहुत टाइम है। क्योंकि दोस्त चाहे उम्र की बात हो, किसी को ये नहीं लगता कि हम बुढ़े हुए जा रहे हैं, उन्हें लगता है कोई बात नहीं, अभी तो बहुत टाइम बचा है। लेकिन ये जो टाइम है आपके पास ये लिमिटेड है। आप लोग किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, अगर आपके दिमाग में ये चीज़ आती है कि जब नोटिफिकेशन आएगी मैं पढ़ने लगूंगा, तो दोस्त आप लोग उस टाइम को वेस्ट कर रहे हो जब आपकी तैयारी करने का टाइम है। CTET हो, KVS हो, DSSSB हो, हर एग्ज़ाम कुछ ना कुछ एफर्ट मांगता है और कुछ ना कुछ सेक्रीफाइसेस मांगता है। तो दोस्त ये उठने का टाइम है। इस टाइम पर दोस्त आप लोग अगर ये फील करेंगे कि जो टाइम मेरे पास बचा हुआ है उसमें मेरे पास संसाधन कितने भी हों, कभी भी आपके पास पूरे संसाधन नहीं होंगे, तो दोस्त जो भी कुछ आपके पास है धीरे धीरे पढ़ना शुरू कीजिए। एक दिन में फ़र्क आपको नहीं दिखेगा, क्योंकि एक दिन के अंदर कोई भी साम्राज्य खड़ा नहीं होता, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। ऐसे ही जब आप तैयारी करना शुरू करते हो तो बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं और हर सब्जेक्ट के बहुत ज़्यादा चैप्टर्स होते हैं। डेली आपको कुछ ना कुछ करते रहना होगा। धीरे धीरे आप अप्रोच करेंगे तभी आप एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे। उसका जो अथाह समुद्र सागर जितना जो उसका सिलेबस है वो तभी क्लियर होगा जब आप डेली उसको कुछ ना कुछ करेंगे। डेली जब आप कुछ ना कुछ पढ़ेंगे दोस्तों, तो पहली बात ये कि आपको एक आदत हो जाएगी कि आप डेली टाइम निकाल कर पढ़ें। और आदमी की आदत छुड़ाना सबसे मुश्किल बात है, तो पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी, मोटिवेशन से काम नहीं चलेगा। और एक चीज़ याद रखना, जब एग्ज़ाम का एडवर्टीज़मेंट आता है उससे पहले तैयारी होती है, उसके बाद रिवीजन होती है, और रिवीजन वही स्टूडेंट कर पाएगा जिसका बेस तैयार होगा इस टाइम पर। तो दोस्त आप लोग सेल्फ स्टडी करें, एक भी पैसा बिना किसी को दिए हुए। और जब CTET आएगा 1348 मॉक टेस्ट, 400 से ज़्यादा किताबें और आपके लिए सारा का सारा मटेरियल मैं आपको फ्री में देने वाला हूं, जिससे अब की बार वाले जो CTET के स्टूडेंट्स होंगे उनको एक भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। और वो ऑलरेडी मैं चीज़ें पहले ही डाल चुका हूं, वो चीज़ें काफ़ी जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्त मेरा मकसद है कि आप लोगों को मैं जगा दूं, आप लोगों को मैं अच्छा लगूं बुरा लगूं कोई बात नहीं, आपको मेरी बात कड़वी लगे बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये बात मैं आपको समझा कर रहूँगा कि ये जो टाइम है हमें इस टाइम को यूटिलाइज़ करना है, तुम्हें पढ़ना है।
आपको इसका फ़ायदा एक दिन में नहीं दिखेगा, लेकिन आप दो तीन महीने जब कोई नहीं पढ़ रहा किसी चीज़ के लिए, आप उस चीज़ के लिए पढ़ें, क्योंकि जब उस चीज़ का एडवर्टीजमेंट आएगा, ये नहीं होगा कि कभी ना आएगा, तो आप लोग उन सबसे बहुत आगे जाकर खड़े हो चुके होंगे। क्योंकि दोस्तों नौकरी लगने के लिए आपको दूसरों के साथ रेस में भागना पड़ेगा और आपको उनको हराना पड़ेगा, आपके पास चॉइस नहीं है। तो दोस्त अपने आप को तैयार आपको करना पड़ेगा और आपके लिए दोस्त आप ही सोच सकते हैं और कोई नहीं सोच सकता। कभी-कभी दिन में आपको दो तीन मिनट के लिए रियलाइज़ होता होगा यार मैं क्या कर रहा हूँ। तो दोस्त जब वो मोमेंट आए आपकी लाइफ में कि यार मैं क्या कर रहा हूँ, उस टाइम पर ही आपको वो करना है जो आपको करना चाहिए, उससे आपको जो मोटिवेशन मिलेगी वो इंटरनल होगी। तो दोस्त आप मेरी बात से इत्तेफाक रखते हैं या नहीं, नीचे कमेंट करके बताइएगा। ठीक है दोस्त, वैसे तो मैं आपके साथ हुई, अच्छी बातें पहुंचनी चाहिए यूट्यूब पर, तो प्यार दिखाइए इस वीडियो को, अपने सभी साथियों तक मोबाइल पर शेयर कीजिएगा। वो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे कोई भी चीज़ करने की सोच रहे हो और वो अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हो, तो ये टाइम है दोस्तों जंजीरें तोड़ने का और आगे बढ़ने का। Thank you दोस्तों।